Welcome to busy life study. UPSC EPFO APFC की प्रिपरेशन कर रहे हैं हम, जहां पर हम इस एग्ज़ाम से रिलेटेड सारे syllabus को बिल्कुल अच्छे से कवर करेंगे, सारे की प्रिपरेशन करेंगे। जहां तक बात है नोट्स की, तो चीज़ों के डिटेल नोट्स मैंने यहाँ बनाए हुए हैं और मैं आपको मौका दूंगी कि आप चीज़ों की स्क्रीनशॉट बीच बीच में ले लें ताकि आप बाद में रिवाइज़ कर सकें। कोशिश मेरी यही रहेगी कि एक ही वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए। दोबारा अगर आप वीडियो देखते हैं तो आपका मोटिव सिर्फ और सिर्फ उसे रिवाइज़ करना हो। जहाँ तक बात करें general English की, इस एग्ज़ाम का हमारा मिशन है टू मंथ्स का, जिसमें पहले मंथ्स हम चीज़ों को डिटेल में पढ़ेंगे और दूसरे मंथ जिस जैसे मई अभी है तो मई में हम चीज़ों को डिटेल में पढ़ेंगे और जून में हम सारे जो सब्जेक्ट्स यहाँ हम पढ़ेंगे उनके लगभग कोशिश करेंगे कि लगभग 500 मॉक क्वेश्चंस जो है वो सॉल्व कर ले हर सब्जेक्ट से रिलेटेड, ताकि हमारा एग्ज़ाम जो है वो बिल्कुल अच्छा चला जाए। जहाँ तक बात है general English की, तो अगर पी वाई क्यूज़ पीछे के आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि लेवल जो इंग्लिश का है वो पीजी लेवल के क्वेश्चंस तक पूछे गए हैं, बेसिक से पीजी लेवल तक के क्वेश्चन पूछे गए हैं और इसलिए मैंने यहाँ स्टार्ट किया है बेसिक से इंग्लिश पढ़ाना, ताकि बेसिक से पीजी लेवल तक की चीज़ें आप बिल्कुल अच्छे से पढ़ लें, समझ लें, ताकि आप एग्ज़ाम में जाकर अच्छा करें। जहाँ तक बात है टॉपिक्स की, तो हमने पाया है कि ईडियम एंड फ्रेजेस पूछे गए हैं, वोकेबुलरी पूछी गई है जिसमें सिनोनिम एंटोनिम है। साथ में हम देखते हैं कि वन वर्ड सब्सटीट्यूशन पूछा गया है, ग्रामेटिकल एरर की चीज़ें तो बहुत सारी हैं। तो इस तरह से बहुत सारे टॉपिक्स कवर किए गए हैं जो कि हम लगभग सारे जो भी टॉपिक है उन सारी चीज़ों को कवर करेंगे। जहाँ तक बात है grammar की, तो बहुत सारे grammar रूल जो हैं पहले वो आप पढ़ लीजिए, चूँकि एक बार आप grammar रूल अच्छे से जानते रहेंगे, समझते रहेंगे तो आप क्वेश्चंस भी बहुत सही से कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना पहला grammar का रूल जो कि हम टॉपिक पढ़ेंगे आर्टिकल। अब आर्टिकल कितने टाइप के होते हैं भाई, तो दो टाइप के आर्टिकल होते हैं, पहला डेफिनेट, दूसरा इनडेफिनेट। ठीक है, अब डेफिनेट कौन हो गया आपका, वो हो गया द, और इनडेफिनेट हो गया ए और एन। लेकिन हम यहाँ सिर्फ बात करेंगे अभी द की, ए और एन को हम अगली वीडियो में समझेंगे। ओके, तो डेफिनेट आर्टिकल जो द है, साथ में जब ये सारी चीज़ें हम पढ़ लेंगे तो बाद में हम एक क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे इससे रिलेटेड एमसीक्यू, ताकि तुरंत हम, चूँकि हमने चीज़ें अभी पढ़ी है तो चीज़ों का हमारा रिवाइज भी हो जाए क्वेश्चन के थ्रू। ठीक है, अब देखेंगे कि द का यूज़ कहाँ कहाँ होता है, कहाँ कहाँ नहीं होता है। एक बार ये चीज़ें पढ़ लेंगे तो फिर द जहाँ भी द मिलेगा उससे रिलेटेड क्वेश्चन गलत नहीं होगी। चलिए, तो put the before the words which mean the inhabitants of a country. वो वर्ड जिसका मतलब, जिसे इनहेबिटेंट्स ऑफ ए कंट्री का मतलब आए, यानी कि जहाँ इनहेबिटेंट्स ऑफ ए कंट्री की बात आए वहाँ द हम लगाएंगे। इनहेबिटेंट्स ऑफ ए कंट्री मतलब किसी कंट्री के रहने वाले लोगों की बात आए तो वहाँ द बिल्कुल ही बिल्कुल ही ज़रूरी है लगना। जैसे कि एग्जांपल देखिए, the English live in England and the Indians in India. तो यहाँ द लगा क्योंकि बात किसके बारे में हो रही है, किसी भी कंट्री के इनहेबिटेंट्स के बारे में, किसी भी कंट्री के लोगों के बारे में। और जहाँ भी कंट्री के किसी लोग के बारे में बात हो तो वहाँ पे द ज़रूर लगेगा। अब द कहाँ नहीं लगेगा, तो बिफोर द लैंग्वेज और before the name of the language, मतलब किसी भी लैंग्वेज के नाम के पहले, भाषा के नाम के पहले द नहीं लगाई जाएगी। जैसे English is spoken in India और and Hindi in in England sorry and Hindi in India. जहाँ तक बात है प्रोनाउंसिएशन के, कुछ प्रॉब्लम आपको प्रोनाउंसिएशन में देखने को मिल सकती है। एक्चुअली मुझे माउथ सोर हो चुका है और इस कारण uh, कुछ uh, आपको आवाज़ में और प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत सुनने को मिल सकती है। कोशिश करूँगी कि चीज़ें जल्दी ठीक हो जाएं। एक्सेप्शन केस क्या है, कहाँ हमने अभी क्या बात की कि इनहेबिटेंट्स ऑफ ए कंट्री में के आगे द जो है वो लगेगा, पर एक्सेप्शन केस उस समय होगा जब ये जो है plural noun of a country's inhabitants के बारे में बात हो और वो जो है इंडिविजुअली उसके बारे में बात हो रही हो, ठीक है, उसे एज ए इंडिविजुअली समझा जा रहा हो। जैसे देखिए इंडियंस आर जनरली वेजिटेरियन, तो यहाँ इस इनके बारे में इंडिविजुअली सोचा जा रहा है, इसलिए यहाँ पर द नहीं लगेगा। ओके, रशियंस ड्रिंक वोडका, तो यहाँ पे द नहीं लगेगा, ठीक है। अब चलिए देखिए, put the before the names of mountain range, mountain ranges के नाम के पहले द ज़रूर लगेगा, जैसे कि द हिमालयाज। देखिए माउंटेन रेंजेस के नाम के पहले द लगेगा, लेकिन सिंगल अगर हम किसी माउंटेन के बारे में बात करें तो वहाँ द का यूज़ नहीं होगा। जैसे कि आपका हो गया एवरेस्ट, ठीक है, द एवरेस्ट नहीं होगा। उसी तरह use the before the names of river, canal, seas, oceans, valleys, deserts and forest, यानी कि river, canal, sea, ocean, valley, desert और फॉरेस्ट, इन सब के नाम के पहले द ज़रूर ही ज़्यादा लगेगा। जैसे Lucknow is on the Gomti, उसी तरह हम कहेंगे the North Sea, the Indian Ocean, the Ganga, the Sahara, सारी चीज़ें। अब देखिए use the before the names of ship और ट्रेन। शिप और ट्रेन के नाम के पहले द बिल्कुल ही लगेगा, जैसे कि the Rajdhani Express run fast, उसके बाद the Titanic was a very big ship, ठीक है, तो इस तरीके से यूज़ की जाएगी। उसके बाद हम देखते हैं but do not use the before the vehicles when they indicate a means of transport. जब द यूज़ नहीं होगा, do not use the before the vehicles. अब देखिए यहाँ हमने क्या बात की कि शिप के नाम के पहले, इन सब के नाम पे के पहले यूज़ होगा द, लेकिन अगर इन सब चीज़ों को as a means of transport इन सब चीज़ों के बारे में बात की जाए तो वहाँ पे द नहीं लगेगा। जैसे देखिए I will go to Delhi by bus, जैसे मान लीजिए शिप के बारे में बात हो रही, तो मान लीजिए शिप के नाम को अगर लिखा जाए तो Titanic was a very big ship, तो वहाँ द यूज़ होगा क्योंकि उस शिप को एज अ पर्टिकुलर बात की जा रही है, उसका नाम लिया जा रहा है, ठीक है। तो वो होगा कि the Titanic was a very big ship, हम लिख हम लिख देंगे, ठीक है। लेकिन जहाँ बात हो कि नॉर्मली बात हो शिप की, तो I will go to Delhi by ship, तो भाई किसी भी शिप किससे जा रहा जा रहा है ना, यहाँ तो ये तो नहीं कह रहा है कि बाई टाइटैनिक शिप, उसके वैसा तो नहीं लिखा हुआ है। तो अगर जनरल सेंस में बात की जाए तो वहाँ पे हम द यूज़ नहीं करेंगे, और अगर स्पेसिफिकली किसी शिप वगैरह के के नाम लिखें तो वहाँ हम द ज़रूर यूज़ करेंगे, ठीक है। कोशिश उम्मीद करते हैं आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब जब आगे और देखिए, do not put the before the names of substance if they are use in general sense. जैसे मैंने आपको अभी बताया, जनरल सेंस में अगर बात की जाए किसी भी चीज़ की तो द यूज़ नहीं होगा। जैसे देखिए gold is a precious metal, so gold को एज ए जनरल बात किया जा रहा है कि हाँ भाई गोल्ड तो प्रेशियस मेटल है ही, तो यहाँ द नहीं लगेगा, ठीक है। Bread is made from flour, अब फ्लोर जनरल सेंस है, ब्रेड जो है फ्लोर से ही बनता है, जनरली बात किया गया, द नहीं लगेगा। लीड इज़ वेरी हैवी, ठीक है, तो क्या होगा, नॉट द लीड, तो यहाँ हम द लीड नहीं कहेंगे क्योंकि लीड को जनरल सेंस में बोला जाए, लेकिन but the must be used if the reference is to a particular kind और टाइप। अगर किसी रेफरेंस किसी पर्टिकुलर काइंड और टाइप से है तो द ज़रूर यूज़ होगा। देखिए जैसे यहाँ the thieves stole the gold from that ship, चोर ने क्या किया, द गोल्ड, उस शिप से क्या किया, सोना चुरा लिया। शिप से चोरों ने क्या चुराया, सोना चुरा लिया, और इसीलिए पर्टिकुलरली बात हो रही है गोल्ड के बारे में, यहाँ द लग जाएगा। The thieves stole, okay, from that ship, उस शिप से, ठीक है। अब चलिए देखिए, the bread in this hotel is of poor quality. अब देखिए इस होटल के का पुअर क्वालिटी की चीज़ क्या है, ब्रेड है, तो ब्रेड के बारे में पर्टिकुलरली बात हो रही है, द लग गया। Do not put the before the names of meals if they refer to the meals generally. अगर जनरली किसी मील के बारे में बात हो रही है, द नहीं लगेगा। When do you have dinner, have you had breakfast. अब तो ब्रेकफास्ट डिनर तो जनरली हर समय होता रहता है, तो जनरली बात हो रही है, द नहीं लगेगा। लेकिन अगर पर्टिकुलरली बात हो तो द लग जाएगा। जैसे कि but use the when meal is a particular one, जब मील कोई पर्टिकुलर मील के बारे में बात होगी तो द लग जाएगा। जैसे the dinner will be taken at Ashoka, we enjoyed the lunch given by the school.
यहाँ हमने क्या देखा कि पर्टिकुलर बात हुई, पर्टिकुलरली बात हुई तो द का यूज़ हुआ। अच्छा, अब आगे चलिए देखिए, do not use the before plural noun when they are use in general sense. Plural noun में द यूज़ नहीं होगा, उससे जनरल सेंस के बारे में बात हो। Books are necessary, apples grow in Shimla, cars can run fast, general sense में बात हो रही है, द नहीं लगेगा। अब देखिए कहाँ लगेगा, कहाँ और नहीं लगेगा। तो use, do not use the before the name of games में बिल्कुल नहीं लगेगा। जैसे Sania Mirza plays tennis, chess is a game which requires skill. अच्छा आगे चलिए, और कहाँ नहीं लगेगा। Before the name of countries unless the name denotes that it is made of parts. ठीक है, अगर कंट्रीज़ के नाम के पहले द नहीं लगेगा, लेकिन अगर वो पार्ट उसका ऐसा जिक्र किया जाए तो ज़रूर द लग जाएगा। जैसे कि देखिए India, Italy, France and China are all republic, the नहीं लगा। लेकिन अब देखिए द यूनाइटेड स्टेट्स एक पार्ट की तरह यूज़ करें, ठीक है, is the United State is very rich, the USSR has broken into smaller units. तो इस तरह से हम द को यूज़ करेंगे। आगे देखें, do not use the before the names of the officers of this following names of the office. जैसे कि prime minister doctor Manmohan Singh, तो जहाँ देखिए जहाँ नाम के साथ रहे वहाँ पे द यूज़ नहीं होगा। जैसे prime minister doctor Manmohan Singh, president doctor Abdul Kalam, the use नहीं होगा। लेकिन अगर नाम नहीं लिखा है, सिर्फ डेजिग्नेशन है, तो वहाँ द यूज़ हो जाएगा। जैसे the prime minister, the president, इस तरीके से। ठीक है, तो ये हो गया कहाँ द यूज़ होगा, कहाँ द यूज़ नहीं होगा। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं, कहाँ कहाँ यूज़ नहीं होगा। नाम के साथ डेजिग्नेशन रहे नहीं यूज़ होगा, डेजिग्नेशन रहे नाम नहीं रहे यूज़ होगा। कंट्रीज़ के साथ नहीं रहे लेकिन एज ए पार्ट रहे तो द यूज़ होगा, कंट्री के साथ रहे द यूज़ नहीं होगा। उसके बाद नेम ऑफ गेम्स के आगे द नहीं लगेगा। प्लूरल नाउन जब जनरल सेंस में रहे तो नहीं लगेगा, जैसे बुक्स में, एप्पल्स में नहीं लगेगा। जनरल सेंस में एक तरह से देखें तो नहीं रहेगा, लेकिन अगर पर्टिकुलरली किसी चीज़ के बारे में बात करें, जैसे पर्टिकुलरली मील के बारे में बात करें लगेगा, पर्टिकुलरली मील के बारे में बात ना करें नहीं लगेगा। आप पर्टिकुलर जनरल सेंस में किसी सब्सटेंस के बारे में बात करें द लगेगा, नहीं जनरल सेंस में बात करें नहीं लगेगा। ठीक है, उसके बाद बिफोर व्हीकल्स अगर वो।